हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विनय और आप लोग देख रहे हो BINAYTECH। तो मैं आज आप लोग को बताने जा रहा हूँ how to check DL status. आप लोग कैसे Driving License का status check कर सकते हो, मैं आप लोग को फुल डिटेल में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले आप लोग को गूगल में सर्च करना होगा DLstatus और ये जो फर्स्ट वेबसाइट है इसके ऊपर आप लोग को क्लिक करना है। और आप लोग देख सकते हो हम लोग परिवहन सेवा जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल वेबसाइट है, हम लोग उसमें एंटर कर चुके हैं और हम लोग डायरेक्टली आ चुके हैं DLstatus का वेब पेज में, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप लोग को DLstatus जानना है, आपका Driving License एक्टिव है या नहीं है, या फिर नया अप्लाई किया हो उसका status जानना चाहते हो, तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हो अपना DLstatus के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को Driving License नंबर एंटर करना है और ध्यान रखना है इस टाइप का फॉर्मेट रहना है। जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो DL हाइफन ये नंबर, ठीक है, और डेट ऑफ बर्थ इस टाइप का फॉर्मेट में रहेगा और फिर कैप्चा एंटर करना है और फिर चेक status पे क्लिक करना है। और कुछ नोट पॉइंट दिया गया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो total number of input characters shall be exactly 16 including space और हाइफन। तो यहाँ पे आप लोग स्पेस दे सकते हो या फिर हाइफन दे सकते हो इस जगह पे, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। अगर आप लोग ओल्ड Driving License होल्ड करते हो with a different format, please convert the format as per the following rule. यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस टाइप का कन्वर्ट करना है आप लोग को या फिर इस टाइप का कन्वर्ट करना है, ठीक है। और डबल एस एस जो है टू कैरेक्टर स्टेट कोड है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, like R J for Rajasthan, T N for Tamil Nadu, R R जो है two digit R T O code है, Y Y Y Y four digit year of issue है, ठीक है। तो ये सब आप लोग को एक बार देख लेना है और इस टाइप का फॉर्मेट में आप लोग को कन्वर्ट करना है अगर आप लोग ओल्ड Driving License होल्ड करते हो तो, ठीक है। तो मैं ये डिटेल अभी भरने जा रहा हूँ और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरा करंट status एक्टिव दिखा रहा है और मेरा नाम है, फिर सोर्स ऑफ डाटा सारथी और Driving License इनिशियल डिटेल यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। इनिशियल इशू डेट जो है 12 जून 2014 को इशू किया गया था आरटीओ राउरकेला के द्वारा। और वैलिडिटी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। और क्लास ऑफ व्हीकल में मैं किस टाइप का क्लास व्हीकल चला सकता हूँ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। मोटरसाइकिल विथ गियर ये वाला व्हीकल मैं चला सकता हूँ। तो इस तरह आप लोग अपना DLstatus check कर सकते हो। तो अगर आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रहा, please to like, share, comment and subscribe to my channel BINAYTECH. Thank you.